ॐ ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीगौरङ्गा नित्यानन्द श्री अद्वैतचन्द्र गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्दा वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। तो आज श्री श्री RadhaRas SudhaNidhi के 109वें नंबर श्लोक पे चर्चा करेंगे। पिछली बार श्रीपाद 108 नंबर श्लोक पे उन्हें बड़े मधुर क्रीड़ाओं में रत श्री श्यामजू और किशोरी जी को देख रहे थे और हमने देखा कि अंत में उनकी लीला में इस बारी विराम नहीं आया, वही लीला चल रही थी। तो आज आगे 109 में आगे वहीं से उन्हीं संबोधनों के साथ श्रीपाद जो लीला देख रहे हैं उससे पुकार रहे हैं। रूपम शारद चंद्रकोटि वदने धम्मिल मली सृजाम आमोदय विकलकृत अली पटले राधे कदा ते अद्भुतम ग्रैव्यो उज्ज्वल कंबुकंठी मृदु दोर्वल्ली चलत कंकड़े वीक्षे पट दुकूलवासिनी रणत मंजीर पदाम्बुजे। ये जो लीला उन्होंने देखी उन्हीं लीला में देखते हुए अलग अलग संबोधनों के साथ श्री राधा रानी को पुकार रहे हैं। हे कोटि शरद चंद्र वदने, रूपम शरद चंद्र कोटि वदने, हे पट दुकूल वासिनी, पट दुकूल वासिनी मतलब जो रेशमी वस्त्र, रेशमी साड़ी पहनने वाली। तो पहले उन्हें बोल रहे हैं हे कोटि शरद चंद्र वदने, हे कोटि कोटि चंद्रों के समान जिनका मुखार बिंद चमक रहा है, जो ऐसा लावण्य निकल रहा है, हे वैसी श्री राधे, हे रेशमी वस्त्र पहनने वाली श्री राधे, तुम्हारी कवरी की मल्लिका माला के खुशबू से भृंग कुल आकुल हो गया है। जो सुगंधित माला उनकी कवरी में, उनकी जो हम जिसको गुत बोलते हैं, जो बालों की बनाई है, उस कवरी में जो मल्लिका माला सजाई है और कवरी की अपनी जो उनके केशों की खुशबू है, वो दो खुशबुओं मिलके, एक मल्लिका माला की अगर खुशबू होगी तो जो भृंग कुल है, जैसे इसमें बोला आमोदय विकृत विकलीकृत अली पटले, अली मतलब भृंग, पटले मतलब उनका ग्रुप, तो ये भृंग कुल जो है ये आमोद में आ गया है, ये बहुत आमोदित उल्लास में है, रस में है, ये एजिटेट हो गया है, जैसे जिसे हम कहते हैं। इतने एजिटेट की मतलब खुशी में, जैसे इतने खुशी से झिलमिला उठे कि ऐसी खुशबू कहाँ से आ रही है। तो केवल मल्लिका माला की जो खुशबू है, वो उनको एजिटेट नहीं कर सकती, वो तो वो सूंघते ही हैं, वो तो एक आम बात है। पर उनकी कवरी में मल्लिका माला लगी है। तो क्या हुआ, जैसे हमें कोई गुलाब की खुशबू सूंघाए हम पहचान लेंगे, जैस्मिन की हम पहचान लेंगे, पर दो खुशबुओं को मिला के अगर कोई हमें सूंघाए तो हम एकदम ऐसे हो जाएंगे कि ऐसी खुशबू तो हमने कभी सूंघी नहीं, है ना। तो ऐसे उनके कवरी में जो ये मल्लिका माला है, वो दोनों की खुशबू मिलके जो खुशबू आ रही है, उससे भृंग कुल जो है वो आकुल हो गया है। कंठ भरन यानी जो कंठ में आभूषण पहना हुआ है, उसकी प्रभा से कंठ देश प्रदीप्त है। उसकी ऐसी प्रभा और कंठ देश की कि वो चमक रहा है अलग से उनका कंठ जो है। ग्रैव्यो उज्ज्वल कंबु कंठी, श्लोक में इस प्रकार से बोला गया। ग्रैव्यो मतलब उनकी जो ये गर्दन है, उज्ज्वल कंबु कंठी, ये उज्ज्वल उनकी चमक रही है एकदम, जो भी कंठ में उन्होंने हार पहना है। इसके दो अर्थ होते हैं कि या तो जो हार पहना है उससे उनकी ग्रीवा चमक रही है, या उनकी ग्रीवा से जो उन्होंने हार पहना है वो चमक रहा है। कोमल भुज कल्प लताओं के संचालन से उनके जो कंकण हैं, जो कंगन होते हैं, वो मुखरित हैं। मुखरित मतलब वो बज रहे हैं, जैसे बोल रहे हैं, जैसे गीत गा रहे हैं। कोमल भुज कल्प लताओं के संचालन से जो हाथ हिल रहे हैं, उन हाथों के हिलने से उनके जो कंकण हैं वो भी मुखरित हो गए हैं, वो भी गान कर रहे हैं। इसको श्लोक में बोला गया, मृदु दो वल्ली चलत कंकणे। तुम्हारे श्री चरणों के नूपुर बज रहे हैं, रणत मंजीर पदाम भुजे। तुम्हारी ऐसी अद्भुत रूप माधुरी के दर्शन मैं कब करूंगा। ये प्रार्थना कर रहे हैं, राधे कदा ते अद्भुतम रूपम। तो ये श्लोक का अर्थ ऐसे ऐसे संबोधन के साथ उन्हें पुकार रहे हैं। बाबा बोलते श्रीपाद ने अपनी स्फूर्ति में जो क्रीड़ा देखी है, आज उस स्फूर्ति में विराम नहीं आया, कैसी आनंदमय उनकी अब अवस्था है। नहीं तो तो उसके बाद उनका रुदन प्रारंभ हो जाता है, विकल हो जाते हैं कि उनकी वो स्फूर्ति जो है वो भंग हो गई। लेकिन अभी क्या है कि स्फूर्ति आबाद गति से चल रही है। महत कृपा लब्ध साधक को भी ध्यान के समय रस के अनुरूप आस्वादन होगा। ये बात समझनी होगी कि जिसके हृदय में महत कृपा है, महत कृपा मतलब जिसने गुरु की सेवा करी है, जिसने वैष्णव सेवा करी है, ऐसा भाव रखा है उनके प्रति, तो उससे क्या होता है, गुरु की कृपा प्राप्त होती है, गुरुजनों की कृपा प्राप्त होती है, वैष्णवों की कृपा प्राप्त होती है। ऐसे साधक को भी अपने ध्यान के समय रस के अनुरूप आस्वादन होगा, है ना। कई बारी हम क्या होता है, हम अपने मन माने ढंग से लीलाओं का चिंतन करने का प्रयास करते हैं तो जो हमें आनंद मिलता है वो रस के अनुरूप नहीं मिलता। जैसे कोई अगर जैसे RadhaRas SudhaNidhi में कैसे लीला है, अगर कोई सही पात्र नहीं है, जैसे बाबा हर बार बोलते हैं साधु सावधान, अगर कोई सही पात्र नहीं है और इसको पढ़ने का और अपने हिसाब से ही उसको मैनिपुलेट करने का प्रयास कर रहा है तो हो सकता है हृदय में काम जागृत हो जाए। और सही प्रकार से अगर कृपावश वो इसका अध्ययन करेगा तो यही लीलाएँ बोलते इस जगत का काम खत्म कर देती हैं। रास लीला जो है वो जीव के भीतर हृदय का जो काम है उसका नाश कर देती है, मगर वही काम उदय भी हो सकता है अगर ठीक से नहीं है। तो इसीलिए महत कृपा की आवश्यकता है। ये जो वाणी है ये किसी के संरक्षण में रह के ही इसका अध्ययन करना चाहिए। जैसे यहाँ पे हम सब लोगों के लिए गुरुदेव ने इसका अर्थ समझाया तो उनकी टीका के संरक्षण में रह के ही हम लोग इसको समझे। तभी बीच में बार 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 बाबा बोलते साधु सावधान, इसको प्राकृत ना समझे जैसे ही कोई ऐसी बात आती है। इसलिए श्रीमद् भगवत गीता में भी जब रासलीला प्रारंभ हुई तो भगवान माम अपी, भगवान का नाम पहले भगवान कह के संबोधन किया रासलीला में। क्यों भगवान कहा कि पहले समझो ये भगवान है, कोई साधारण मनुष्य और स्त्री की लीला नहीं हो रही है। व्रज जातीय महत कृपा लब्ध एवं अप्राकृत भावात्मक हलादनी शक्ति की वृत्ति विशेष के साथ तदात्मय प्राप्त किए शुद्ध सत्व स्वरूप मन के द्वारा ही मंजरी स्वरूप से श्री राधा माधव की अप्राकृत कुंज सेवा का चिंतन संभव है। इस बात को समझो, जो व्रज जातीय महत कृपा लब्ध है, कृपा महत कृपा भी किसकी चाहिए? जो ब्रज के ही उपासक हो, ऐसे नहीं कि कहीं और के उपासक हो। जो ब्रज का उपासक नहीं है वो भी इसको नहीं समझ पाएगा। तो ब्रज के उपासकों के जो सिद्ध कोटि के महात्मा हैं उनकी कृपा हम लोगों को प्राप्त हो। और इस एवं अप्राकृत भावात्मक, एवं क्या हो उसमें अप्राकृत भावात्मक हलादनी शक्ति की वृत्ति विशेष हो। हलादनी शक्ति की वृत्ति जीव के अंदर कब प्रवेश होती है? जब वो गुरु से दीक्षा लेता है। तो दीक्षा के बाद उनके भीतर गुरु कृपा करके हलादनी शक्ति की वृत्ति उनके भीतर प्रवेश करा के, और जब उनका मन हमारे अंदर हलादनी शक्ति की वृत्ति आई, देखो हम ऐसा बोलते हैं ना कि हम जब भोग लगाते हैं तो भगवान हमारा भोग क्यों ग्रहण कर लेते हैं? हमारे भीतर तो भाव ही नहीं है ऐसा भगवान को खिलाने वाला, फिर भी हम मानते हैं कि हम भोग लगा रहे हैं तो भगवान उसको ग्रहण कर रहे हैं। कैसे ग्रहण कर रहे हैं? क्योंकि हमारे भीतर हलादनी शक्ति की वृत्ति है। एक छोटी सी वृत्ति आप समझ गए, जैसे कोई बहुत बड़ा सागर है उसकी एक बूंद हमारे भीतर आ गई, तो राधा रानी की हलादनी शक्ति, जो राधा रानी हलादनी शक्ति है उनकी एक वृत्ति भी हमारे भीतर आ जाती है, तो उस वृत्ति के देने से भगवान वो ग्रहण कर लेते हैं, क्योंकि उसके भीतर राधा। और जब हमारा हृदय, हमारा मन जो है वो उसके साथ तदात्मय हो जाता है हलादनी शक्ति की वृत्ति के साथ। ये मन प्राकृत है अभी, क्योंकि इसने प्राकृत देह को मैं मान रखा है, इसलिए अभी ये प्राकृत है। पर वो <clears throat> जब उस हलादनी शक्ति की वृत्ति के साथ अपना तदात्मय करके शुद्ध सत्व स्वरूप मन बोल दिया, है ना, ये मन जो है ये भी शुद्ध सत्व स्वरूप में चला जाता है, तब उसके द्वारा ही मंजरी स्वरूप से श्री राधा माधव की अप्राकृत कुंज सेवा का चिंतन संभव है। ये जो इनकी कुंज सेवा का जो चिंतन है ये कब संभव है? जब हमारा मन जो है वो हलादनी शक्ति की वृत्ति के साथ तदात्मय हो चुका है। अन्यथा संभव नहीं है। अन्यथा हम सुन सकते हैं, हम पढ़ सकते हैं, हम अपने हिसाब से उसका चिंतन करने का प्रयास कर सकते हैं, पर हम कहें कि स्फुरण हो जाए, हमारी वैसी सेवा प्रारंभ हो जाए, वो तब तक नहीं होगा जब तक हमारा मन बिल्कुल यहाँ से हटके वहां पे प्रवेश नहीं कर गया। श्रीमती का भाव चित्र भाग्यवान साधकों के मन में सम्यक रूप से उदित होता है। मैं ये लाइन पढ़ पढ़ के इसलिए समझा रहा हूं, नहीं तो आप पढ़ोगे तो वो बात समझ में नहीं आएगी। श्रीमती का भाव चित्र, जो श्रीमती के भीतर क्या भाव है, वो भाग्यवान साधकों के मन में सम्यक रूप से उदित होता है। भाग्यवान साधक कौन है? मतलब लकी। लकी कौन है? यहाँ पे ऐसा नहीं है कि लॉटरी लगी है और किसी की लग गई वो लकी हो गया। लकी उसको बोल रहे हैं, वो भाग्यवान है जिसने अपने हृदय को यहाँ से, इस प्राकृत जगत से बिल्कुल हटा लिया। जो हलादनी शक्ति की वृत्ति के साथ जिसका तदात्म्य, वहां की वृत्ति के साथ तदात्म्य होने का मतलब जिसने माना कि मैं मंजरी हूं, यही मेरा असली स्वरूप है, ये मेरा स्वरूप है, ये मेरा स्वरूप नहीं है, ये देह मैं नहीं हूं, जो इस बात को समझ चुका है उसे कह रहे हैं भाग्यवान साधक, है ना। कृपा मानी कर और पा भी है, आप करोगे तो पाओगे। तो करके पाने वाली को बोले आप फिर कृपा क्या हो गई जब हम नहीं करके पाना है तो? तो बोले आप कुछ भी करके हम्म, आप भगवत दर्शन नहीं पा सकते, आप भगवत सेवा नहीं पा सकते। इस प्राकृत जगत में जो भी करोगे वो प्राकृतिक करोगे, लेकिन आपका प्रयास देख के भगवान की करुणा जो है विगलित हो जाती है। इसलिए है तो कर और पा, मगर कर और पा में भी आप अपने करने से नहीं पा सकते। जब उनकी कृपा मिल जाती है और आप भी करने का प्रयास कर रहे हो, तब भगवान जो है प्रसन्न होके उसको अपने भगवत धाम की सेवा प्रदान करते हैं। समझ गए? हम नहीं तो कितना भी कुछ करें, जो भी कुछ करोगे वो सब प्राकृत है। आप जो भी दान करोगे, जो भी पुण्य करोगे, जो भी उपवास करोगे, जो भी आप कर लो, वो तो सब भगवान का ही दिया हुआ है। आप क्या कर रहे हो इसमें? मगर जब भगवान हमारा शुद्ध इंटेंशंस देखते हैं कि हमारी उनसे प्रेम करने की इंटेंशन, हमारी सेवा पाने की इंटेंशन है और इस प्राकृत जगत से हमें कुछ नहीं चाहिए, तब वो हम पे कृपा करके अपना हाथ दे देते हैं। एक जगह महात्मा बोल रहे थे कि हम बोल देते हैं ये बात कि हमने भगवत धाम जाएंगे या हमने भगवत धाम जाना है या हम वहाँ से आए हैं, कुछ ऐसे बोलते हैं, ये करते हैं, तो या भगवत प्राप्ति हो गई इनको, भगवत प्राप्ति। बोले भगवत प्राप्ति होना, भगवत धाम जाना, ये हमारे बस का नहीं है। वो आते हैं लेने, वो लेने आएंगे तो जीव जा सकता है। जीव अपनी साधना से कोई कहे कि वो भगवत प्राप्ति, मैं इस जन्म में भगवत प्राप्ति करूंगा, ये बात हो ही नहीं सकती, संभव ही नहीं है। मैं करूंगा वाली बात है ही नहीं। कृपा करें। इसलिए जो महात्मा जन है, वो बोलते हैं, वो दे ना दे, वो उनके ऊपर है। हम तो उनका भजन करना जानते हैं। मैं उनसे प्रेम करना चाहता हूँ, वो दे ना दे, ये वो जाने। वो भगवत धाम लेके जाए ना जाए, ये वो जाने। नरकों में भेज दे, इधर भेज दे, मेरा, मैं तो उनसे प्रीति रखता हूँ, है ना? ये सच भाव है। इस भाव से ही प्रसन्न होके भगवान अपना हाथ देते हैं और बुला लेते हैं। हम के इसी जन्म में करनी है मुझे भगवत प्राप्ति, मुझे इसी जन्म में करनी है, मैं मैं नहीं कर सकता। जब ये मैं कह रहा हूँ कि मैंने करनी है, मैंने करनी है, तो अभी आप सही से समझे नहीं, आप नहीं कर सकते। जो भी भगवान का प्लान, हम तो हम तो प्रेम कर सकते हैं, हमें आपसे प्रेम है। गोपियों ने प्रेम किया, ये नहीं कहा कि अब जहाँ कृष्ण जाएंगे हमें तो लेके जाएंगे साथ में, ऐसा हो ही नहीं सकता वो हमें छोड़ के चले जाएं, है ना। गोपियों ने कभी ऐसा भाव नहीं रहा, ऐसा नहीं हो सकता वो द्वारका चले जाएं, मथुरा चले जाएं और हमें यहाँ पे छोड़ जाएं, इतने साल हम यहाँ रह जाएं, ऐसा नहीं है। हमारी प्रीति है, आप छोड़ जाओ, आप जो मर्जी करो। तो ये भाव जीव का होना चाहिए। तो श्रीमती का भाव चित्र भाग्यवान साधकों के मन में सम्यक रूप से उदित हो जाता है। मतलब जो ऐसे साधक हैं उनके हृदय में श्रीमती क्या चाहती हैं, किशोरी जी क्या चाहती हैं, उनके मन में क्या है, वो पूर्ण रूप से उनके मन में उदय हो जाता है। आचार्य पादों की महावाणी के श्रवण कीर्तन से साधक के चित्त में उनकी करुणा करुणा संचारित होती है। टेलीकास्ट हो रही है, उनकी करुणा हमारे हृदय में अपने आप आ गई। कैसे आ गई? जब हम ऐसे आचार्य पादों की, जैसे श्रीपाद है, श्रीपाद को फिर जो बाबा ने उनकी जो टीका लिखी, ऐसे आचार्यों की टीका, ऐसे आचार्यों की वाणी जो है, हम इनका श्रवण कीर्तन, श्रवण हम लोग कर रहे हैं इन्हीं की टीका का, कीर्तन हम लोग एक दूसरे से जो चर्चा करते हैं वो इसका कीर्तन है, अध्ययन हम लोग करते हैं वो भी श्रवण के अंतर्गत आ जाता है। तो श्रवण कीर्तन से साधक के चित्त में उनकी करुणा संचारित होने लगती है। जब हम ऐसा पढ़ते हैं ना, तो संचारित कैसे होती है? जब हम ये पढ़ते हैं तो हमारा मन करता है यार हमें भी ऐसा स्फुरण हो, काश हम भी ये सब देख पाएं, किशोरी जी की इतनी मधुर लीला हम भी कभी देख पाएं, श्याम सुंदर ऐसे कैसे दिखते होंगे। ये हमारे मन में जब ऐसा भाव आता है तो इस भाव से उनकी कृपा हमारे भीतर संचार, क्योंकि है क्या, जो हम चाहते हैं भगवान वो हमें देते हैं। अब हम पढ़ते तो ये हैं मगर चाहते पैसा है। हम पूरा कार्तिक कथा कथा तो कर रहे हैं, हम कथा श्रवण कर रहे हैं, हम रीडिंग कर रहे हैं, मगर हमारे मन में क्या चल रहा है, खत्म कब होगा कार्तिक, कब ये खत्म होगा, कब इस नियम से। तो जब मन में ये है तो ये प्राप्त नहीं होगी वस्तु। और अगर ये है कि वो पता नहीं निकले नहीं, खत्म हो जाए हो जाए, अब तो जो मज़ा आ रहा है अब मैं ये पढ़ती रहूँगी, मैं ये पढ़ता रहूँगा, अब अब इसको नहीं छोड़ूंगा, ऐसा अगर मन में आ जाए तो फिर कृपा संचारित हो जाएगी। तो कृपा ही साधक की चित्तवृत्ति को क्रमशः उनहत्तर आस्वादन के राज्य में ले जाती है। और और कृपा ही, अब ये क्या है, हमने तो प्रयास किया, अब हमारा प्रयास तो एक ही जितना है, मगर कृपा जो है वो हमें और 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 ऊपर उन्नति कराती जाती है हमें, अरे और हमें आस्वादन देते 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 ऊपर भाव राज्य में ले जाएगी। साधना के बल पे ये, अपनी साधना के बल पे संभव नहीं है, पर साधना करनी है। वो साधना से ही प्रसन्न होकर कृपा करते हैं। समझ रहे हो? डिफरेंस समझ रहे हो ना? हम साधना कर रहे हैं, वो हमारी साधना से ही प्रसन्न होंगे, पर हम कहें कि नहीं, फिर मैं अपनी साधना से ही पहुँच जाऊँगा, ये बात नहीं है। साधना से कोई नहीं पहुँच सकता, पर साधना करके ऑनेस्टली हम जो साधना कर रहे हैं, जैसे श्रीमन महाप्रभु जब भ्रमण कर रहे थे तो उन्होंने देखा एक साधु जो है वो उल्टी भगवत गीता पढ़ रहा है, तो उसको पढ़नी नहीं आती, मगर वो उनका चित्र देख के ही जब वो रथ पे ऐसे बैठे, वो बोले मुझे इसी में बड़ा आस्वादन हो जाता है। तो अब क्या करा, अपनी साधना नहीं है, मगर भगवान ने जब देखा कि इसका है तो सही, साधना करने का मन कितना है इसका, तो भगवान ने उसको कृपा करके प्रेम दान दे दिया श्रीमन महाप्रभु ने। समझ गए? तो ऐसा जब हमारे भीतर हो ना कि हम जो भी कर रहे हैं लेकिन हमारी इंटेंशंस पाने की है, फिर हो जाएगा। और हम बहुत अच्छे से कर रहे हैं, सारी ग्रामर समझ जाते हैं, सारी बंगाली समझ जाते हैं, सारी संस्कृत समझ जाते हैं, मगर इंटेंशन हमारी जो है वो या तो दिखावा की है और या फिर ये है कि ये पढ़ पढ़ के फटाफट से मुझे ख़त्म करना है। अगर ऐसी इंटेंशन है तो फिर वो कृपा नहीं प्राप्त होगी। जिसकी इंटेंशन ये है कि जल्दी से बस कार्तिक ख़त्म हो, उस पर भगवान यही कृपा करेंगे, उसे कार्तिक का पता नहीं लगेगा, जल्दी से कार्तिक ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आप यही चाह रहे थे। और फिर हम बड़े खुश भी होते हैं इसमें, इस बार पता ही नहीं लगा कार्तिक का, कुछ हुआ ही नहीं एकदम ऐसे। अरे पता नहीं लगा भी खराब बात है, आनंद तो मिलना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए था इस बार कार्तिक में आनंद आ गया। और जब आनंद आ गया, अब बोलते भी हम में से कई लोग ये भी बोल देते हैं आनंद आ गया, तो जब आनंद आ गया तो फिर नियम छोड़ा क्यों? अगर आनंद सच में आ रहा था तो नियम छूटा क्यों? पर सच बात यह है कि हमारा नियम इसलिए छूट जाता है क्योंकि हमें आनंद इसीलिए ही आ रहा था कि बस आठ दिन रह गए, बस छः दिन रह गए, बस चार दिन रह गए, आनंद वर्धन होता चला जा रहा था और ख़त्म होते ही हमें फिर पूर्ण रूप से आनंद आया। तो वो अच्छा हमने एंजॉय किया, वो भी एक फेस अच्छा लगता है, बस एक महीना हम लोग अच्छे से रीडिंग करते हैं, कथा सुनते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। मगर अब ये को यही करते रहो, ये नहीं, फिर फिर आनंद नहीं रहेगा। आनंद वही है बस थोड़े दिन के लिए ये करा, ये भी अच्छा लगा, तो वो सही आनंद नहीं है। सही आनंद जिसको आएगा वो वो करता रहेगा, है ना। तो जब वो ऐसा करता रहेगा तब वो कृपा का पात्र बन जाएगा। यह श्लोक में प्रिय किंकरी ने मधुर मधुर संबोधनों से अपनी स्वामिनी का आह्वान कर ईश्वरी का वैसा अद्भुत रूप देखने की अभिलाषा व्यक्त की है। जैसे जैसे वो संबोधन से पुकार रही हैं वैसा वैसा ही उनका रूप वो देखना है, वही वही संबोधन जो अभी हमने श्लोक में चर्चा की, ऐसे संबोधनों से पुकार रहे हैं ताकि वो उन्हें मिल पाए। और ये मधुर संबोधनों का उदय उनके हृदय में कहाँ से हुआ? पिछले श्लोक में जो उन्होंने आस्वादन किया है वही लीला देख के। ये लीला बाबा ने बोला, रूप गोस्वामी ने विदग्ध माधव में भी ये वाली लीला बताई है, जिसमें वो आंख में चोली का उन्होंने वर्णन किया। तो और विस्तार से उन्होंने आंख में चोली का वर्णन किया है, जिसके माध्यम से हम समझ पाएंगे कि श्रीपद क्या देख रहे हैं और क्या देख के ऐसे संबोधन उन्हें आ रहे हैं। खेल का अंत पिछली बार हो गया था आंख मिचौनी का, हमने सुना था कि श्याम सुंदर जो है हार गए, हराए गए। श्याम सुंदर जो हैं बेचारे वैसे ही ठीक से कई बार खेल नहीं पाते, मुग्ध हुए रहते हैं, और जब कभी थोड़ा ठीक से खेलने भी लगते हैं तो मंजरियाँ जो है वो उन्हें हरा देती हैं श्याम सुंदर को। तो वो हार गए तो क्या बोलते हैं, हे विलासिनी, प्रिया जी को बुला रहे हैं, हे विलासिनी, इस विच्छेद जनक परिहासमय क्रीड़ा की और आवश्यकता नहीं है। ये क्या है, इसमें हम दोनों दूर हो जाते हैं। जब आप आंख में चोरी खेलते हो तो आंख में चोरी में क्या है, मैं छुपूंगा तो आप मेरे से दूर हो, आप छुपोगी तो मैं आपसे दूर हूँ। ये क्या खेल हुआ कि हम दोनों एक दूसरे से दूर हो जाएं, है ना। ठाकुर जी बड़े चालाक हैं, जब वो देखते हैं कि वो हार गए तो वो कहते हैं ये तो गेम ही गलत है, ऐसी गेम खेलनी क्यों है कि जिसमें हम एक दूसरे से दूर हो जाए, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। आओ हम कुंज में जाके वहाँ पे क्षण भर के लिए अपना विश्राम सुख जो है वो अनुभव करते हैं। यहाँ भी श्याम सुंदर उसी प्रकार जैसे एक पहले लीला में हुआ था ना, श्रीमती का हाथ पकड़ के खींच रहे हैं, वो तलब के लिए उसमें लेके जा रहे हैं विलासी में, तो ऐसे उनका हाथ पकड़ के खींच रहे हैं, आओ निकटवर्ती कुंज में थोड़ा विश्राम करें, चलो चलो अब ऐसे हम दोनों इकट्ठे मिलके, जैसे हम कहते हैं ना चलो अब इकट्ठे मिलके बैठेंगे, ये बहुत हो गया इधर उधर, आप उधर खो रही हो मैं इधर खो रहा हूँ। उस समय बोलते हैं जब वो उनका हाथ पकड़ के लेके जा रहे हैं तो श्रीमती का उस समय अपूर्व सौंदर्य का उछलन हो रहा है। उनके श्रीमुख की जो रूप छवि है वो कोटि कोटि शरद चंद्रमाओं की शोभा को भी तिरस्कृत करती है। चंद्रमा की तरह प्राकृत तेजस पदार्थ नहीं निकल रहा है उनके मुख से, क्या निकल रहा है बोले उनके मुख से तो सुनिर्मल प्रेम रश्मि की आलोक माला झिलमिला रही है। सुनिर्मल प्रेम रश्मि मतलब प्रेम के जैसे कण निकल रहे हो। जैसे हम कई ऐसे देखते हैं महात्माओं को, कई बार एक दो बार ऐसा अनुभव हुआ है कि कई महात्माओं को देख के ऐसे लगता है जैसे इनको बस देखने मात्र से ही बड़ी भक्ति प्राप्त हो रही है, बड़ा आनंद मिल रहा है, बड़ा मन शीतल हो गया बस उनके दर्शन करके। तो जैसे अपने गुरु महाराज के भी करते थे तो ऐसा होता था, देवू महाराज के करते थे तो कई बार ऐसा लगा है कि बस देखते ही बड़ा आनंद हो गया, मतलब अब वो बात करें नहीं करें कैसे भी हो, हालांकि बहुत प्रेम करते थे लेकिन उनका स्वभाव ऐसा था, मगर ऐसा होता था बस देख के ही बड़ा आनंद हो गया, है ना। तो ये अनुभव जो है कि देख के ही आनंद हो गया, उससे थोड़ा ये समझ में आता है कि सुनिर्मल प्रेम रश्मि की आलोक माला झिलमिला रही है। हमें ऐस-, ऐसा दिखता था ना कि जैसे कितना मुख चमक रहा है एकदम, तो ऐसे मुख चमक रहा है और उसमें से प्रेम रश्मि निकल रही है, प्रेम की उसमें से किरणें निकल रही हैं। वदन माधुरी देखकर श्याम विमोहित है, मन ही मन सोच रहे हैं इतनी सुंदर तुम्हारी रूप छवि, इतनी सुंदर कभी देखी नहीं, ऐसा रूप सौंदर्य कभी देखा ही नहीं। इस पे हमने एक बार पहले चर्चा करी थी कि हर समय हर समय नया दिखता है। ऐसा नहीं है कि ये ये तो अरे हाँ हाँ हम बोले, ये तो हम अपने घर वालों की शक्ल देखते ही नहीं है है ना? क्योंकि रोज ही देखते हैं। तो ऐसा होता है कि क्या बाहर वाला देख के बताता है कि भैया ये पतला हो गया, ये मोटा हो गया, ये बड़ा सुंदर लग रहा है, ये वो लग रहा है। हमें पता ही नहीं लगता क्योंकि हम तो रोज ही देखते हैं, हमें कुछ लगता ही नहीं है। तो ऐसे ही, लेकिन किशोरी जी के साथ ऐसा नहीं है, श्याम जी के साथ ऐसा नहीं है। वो आज वो जब देखते हैं, दिन में कितने आठ पहर होते हैं, आठों बार मिलते हैं, और जब देखते हैं तब ऐसा लगता है कि ऐसा ऐसा रूप सुंदर है तो मैंने कभी देखा ही नहीं है। तो आज भी देख के बोल रहे हैं कि ऐसी रूप छवि जो मर्मी किंकरी है, जो मतलब मर्म जानती है उनके हृदय का, वो श्याम का अंतःकरण देख रही है। किसका? किशोरी जी का नहीं, किशोरी जी की कृपा से मंजरी जो है वो श्यामजू का अंतःकरण भी देख लेती है। तो मर्मी किंकरी तो श्याम का अंतःकरण तक देख रही है ना वहां पे। तो इसीलिए नागर के अनुभव के माध्यम से इस श्लोक में संबोधन कर रही है, हे रूपम शरद चंद्र कोटि वदने। ये शरद चंद्र कोटि वदने वो उसके उनके मुख से कैसे निकला, ये संबोधन कैसे आया श्रीपाद के हृदय में कि ऐसा मुख देखना है। ये श्यामजू को ये दिख रहा है ऐसा वदन, श्यामजू के लिए प्रेम रश्मि जैसे उनके मुख से निकल रही है। तो श्यामजू के हृदय में जो चल रहा है उनके हृदय से निकाल के वो संबोधन किया है कि आपको ऐसा लग रहा है तो ऐसा वदन हमें भी दर्शन हो। और जब श्याम सुंदर फिर हाथ पकड़ के श्रीमती को अपने ओर खींचते हैं तो रति रस आवेश में श्रीमती की कवरी जो है, जो गुत है, वो थोड़ी शिथिल पड़ जाती है। और उसी के साथ किंकरी ने उसमें जो मल्लिका माला से उनका श्रृंगार किया, जब ऐसे गुत बना रही थी तो मल्लिका माला भी साथ साथ में करी थी, वो कवरी बंधन में जो मल्लिका माला थी वह माला भी थोड़ी सी स्खलित हो जाती है, वो भी थोड़ी ढीली पड़ गई, थोड़ी सी हल्की सी टूट गई, कुछ पुष्प गिर गए। जब उन्होंने ऐसे खींचा, थोड़ी भी ढीली हुई कवरी तो वो कुछ पुष्प हिल गए। अब क्या होता है, जब कुछ पुष्प एकदम टाइटली नोटेड है ना तो इतनी उनकी खुशबू नहीं होती, मगर जब थोड़े ऐसे खुलते हैं, है ना, ऐसा होता है ना जब एकदम बालों के बीच में बंधे हुए हैं वैसी खुशबू नहीं है जैसे आप एकदम पैक करके रखो फूलों का, कई बार थैली खोलते हैं तो एकदम खुलते ही और ज़्यादा अलौकिक हो जाता है, खुशबू आ जाती है। तो ऐसी ही उनकी जो कवरी है जब थोड़ी सी ढीली हुई, उसकी ढीली होते ही जब थोड़े से फूल ऐसे बाहर निकले, कुछ फूल टूटे, थोड़ी सी गलत हुई, तो उसके भीतर से और खुशबू निकली। किंकरी के सजाए रूप को इस समय साक्षात रस ने ही अभिनव रूप में और सजाया है। हमने फर्स्ट 101 नंबर श्लोक में जब इस बारी चर्चा प्रारंभ करी थी तो सुना था किंकरी को यही रस देखने में आस्वादन आता है। मैंने सजाया और श्याम जी ने वो बिगाड़ दिया, वो बिगड़ा हुआ जो श्रृंगार है वो देखने में आनंद आता है। क्यों? क्योंकि इस श्रृंगार का सफल होना किसे कहेंगे? ये श्रृंगार सफल ही तब हुआ जब श्याम जी विमोहित हो गए। वो विमोहित हो गए और उन्होंने ज़ोर के खींचा और कवरी की मल्लिका माला थोड़ी सी स्खलित हो गई, थोड़ी टूट गई, थोड़ी बिखर गई, तब समझो हाँ आज श्रृंगार बड़ा सुंदर हुआ था, श्याम जी विमोहित हो गए। तो ये देख के मंजरी को आस्वादन होता है। अब ये ये किसने सजाया? बोले ये साक्षात अब रस ने सजाया है। पहले श्रृंगार मंजरी ने किया था, ये श्रृंगार तो साक्षात रस मूर्ति ने किया है, जो ये वाला श्रृंगार है। बाल बिगड़ गए, ये रस ने श्रृंगार किया, बाल बनाए मंजरी ने, मगर बिगड़ गए, उसे ये देखने में आनंद आता है। तभी रसराज को ऐसा रस मोह हो रहा है, ये प्राकृत मोह नहीं है, रस मोह हो रहा है। श्री राधा का सुगंधित केशपाश, ये देखो है ना, श्री राधा का सुगंधित केशपाश है। ऊपर से मल्लिका की गंध उन्मादित होकर भ्रमरों के झुंड के झुंड कवरी की ओर दौड़े चले आ रहे हैं। डरते नहीं है वहाँ पे, काटते नहीं है ये। ये हमारे यहाँ भंवरे आ जाए, भ्रमर आ जाए, हम तो ऐसे हो जाएँगे कि भैया क्या हो गया। तो ये ये सब, ये भंवरे कितने प्रिय हैं किशोरी जी को। किशोरी जी एक एक भंवरे को नाम से जानती हैं। वहाँ पे एक एक भंवरे का नाम जानती है। मान लो यहाँ पे अगर हज़ार भंवरे ऐसे आके इकट्ठे हो गए ना, तो एक हज़ार भंवरों के नाम पता है किशोरी जी को कि ये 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 भंवरा है। ये हम लोगों की इमेजिनेशन के बाहर है। इस जगत में ऐसे कैसे हो सकता है? सोचो अब आपके कमरे में आज चार मच्छर घूम रहे हैं, आपको चारों के नाम पता है कौन कौन से मच्छर है? संभव है? संभव ही नहीं है। मच्छर को कैसे अलग करोगे कि ये कौन सा, ये कौन सा? और वो तो भंवरे भंवरे सब भंवरों का नाम पता है कि ये ये भंवरा है। इतने अपने हैं किशोरी जी के, तो इसीलिए उनको हटाया नहीं जाता जब वो आ जाते कि हटाओ हटाओ, हमारे यहाँ आ जाए तो एकदम पंखा आ जाए, सब आ जाए, भैया हटाओ, ये क्या हो गया है, तो कीड़े आ गए ऊपर। <laughs> हम लोग ऐसा सोचेंगे। तो भृंगी कुल आ गया है संगीत के साथ, उनका संगीतमय वादन साथ में चल रहा है, वो जैसे झिलमिला रही हैं, तो बड़ा सुंदर लगता है कि ऐसे ऐसे वो भी उनके और आकर्षित हो रहे हैं। किंकरी संबोधित करती है ये देख के, हे धम्मिल मली श्रीजाम आमोदय विकल कृत अली पटले। उनके गुत पे जो ये आनंदित होते हुए अली पटले, ये भंवर के झुंड के झुंड आ गए हैं। सौंदर्य को देखकर नागर राज विमोहित है वो। और अब अब क्या हुआ, जब भंवरे आ गए और सौंदर्य की वृद्धि हो गई। अभी तो उनका कोटि चंद्र सुशीतल मुख देख रहे थे, शरद चंद्रों के समान जो उनका मुख है वो देख रहे थे, उससे विमोहित थे। उसके बाद जो खुशबू उनकी कवरी से निकली और मल्लिका माला से, उससे और विमोहित हो गए, तो और आनंद उनका बढ़ गया। विपुल विलास वासना उनके हृदय में उदित हो गई। स्वामिनी के पट वस्त्र, अब जब विलास वासना होती तो अब क्या करें, अब और तेजी से उनको खींच रहे हैं कि चलो चलो अभी निकटवर्ती के निकुंज में लेके जा रहे थे, अब तो और हाथ जैसे ही करा हाथ ऐसे छुड़ा लिया, उनका पल्लू पकड़ के खींच रहे हैं। तो जब पल्लू पकड़ के उनका खींचा उन्होंने, तो श्रीमती अपना आंचल श्याम सुंदर के हाथ से छुड़ाकर उसको संयत कर रही है। जैसे जैसे भैया कोई किसी की साड़ी पकड़ के खींचेगा तो वो तुरंत रिफ्लेक्स क्या होगा उसका, वो फटाफट से वो खींच के अपनी साड़ी ठीक करेगा। तो ऐसे जैसे उन्होंने खींचा तो उन्होंने वापस खींच के अपनी साड़ी ठीक करी। श्रीमती ने अपना आंचल ठीक किया, उस सौंदर्य को देखकर किंकरी कह रही है, हे पट दुकूल वासिनी, हे रेशमी वस्त्रों वाली। तो अब एकदम ध्यान उनकी रेशमी साड़ी पे गया जब उन्होंने वो पकड़ के खींची, इसीलिए ऐसा संबोधन किया, हे पट दुकूल वासिनी। बाबा बोलते, एई भावयुक्त देखी राधा से नयन, संगम हईते सुख पाए कोटि गुण। जब किंकरी जो है, मंजरी जो है, जब ये देखती है, चैतन्य चरितामृत से ये लिया गया है, जब ऐसा भाव वो देखती हैं, ऐसे जब किशोरी जी के नयन देखती हैं, छुड़ा रही हैं, पर इच्छा यही है कि ये पकड़ के खींच के ले जाए, लेकिन छुड़ा रही हैं, समझिए। तो भाव संधि हो रही है दो भावों की आपस में, कि शर्म भी आ रही है और संकोच भी हो रहा है और मन में ये उमंग भी है कि ये पकड़ के ले जाएं। ऐसे भावों को जब देखते हैं तो मंजरी कहती कि संगम हईते सुख पाए कोटि, हमारा उनके साथ संगम हो उससे तो कोटि गुणा सुख हमें ये देखने में मिलता है कि किशोरी जी के साथ उनका कैसा संगम हो रहा है। गुरु वैष्णवों की कृपा से श्रवण कीर्तन आदि के फल स्वरूप भक्त का चित्त क्रमशः शुद्ध हो जाता है। जब भक्त का, क्यों शुद्धता की बात करें, क्योंकि जब भक्त का जितना हृदय शुद्ध होगा उतना इसमें आस्वादन आएगा, उतना आनंद होगा इसमें। श्री कृष्ण के हाथ से उत्तरीय छुड़ाते समय, अब जब उन्होंने वो छुड़ाया तो पहला क्या देखा उन्होंने, रेशमी साड़ी। दूसरा क्या देखा, उनके कंठ भरण की प्रभा से श्रीमती का शंख जैसा त्रिरेख युक्त वर्तल कंठ देश झिलमिला उठा। बात समझ गए? जब उन्होंने ऐसे देखा तो उनका, अब जब पूरा आदमी हिलता है ना तो सब कुछ आया, पहले वस्त्र आए, फिर उसके बाद उनके गले की माला जो है वो भी पूरी ऐसे हिल गई, और उनका कंठ कैसा है, शंख जैसा त्रिरेखा युक्त, जैसे शंख में तीन लाइनें होती हैं ऐसे शंख जैसा त्रिरेखा युक्त, और उसके बीच में जो उनका जो हार उन्होंने कंठ देश में पहना हुआ है वो भी झिलमिला रहा है। जैसे हम लोग आजकल दामोदर अष्टक पढ़ते हैं तो उसमें पढ़ते हैं ना, रुदंतम मुहु नेत्रम युग्मम मृजंतम कराम भोज युग में न सातंग नेत्रम मुहु श्वास कंपा त्रिरेखांग कंठा स्थित ग्रैवम दामोदरम भक्ति वदम। इसमें भी वो यही कह रहे हैं, रुदंतम मुहु नेत्रम युग्मम मृजंतम। जब वो अपनी माँ की ला, लाठी देख रहे हैं हाथ में तो रुदन कर रहे हैं श्याम सुंदर, छोटे बालकृष्ण रुदन कर, रुदंतम मुहु, और अपनी आंखों को अपने हाथों से मरे, कराम भोज युगमेन सातांग नेत्रम। सतांग नेत्रम मतलब वो नेत्र जो डरे हुए हैं, सत सतांग नेत्रम, उनकी आँखों में डर है और उस डर से जो आँसू निकल रहे हैं उसको अपने हाथों से ऐसे कराम भोज युग में अपनी आँखों से मसल रहे हैं, अपने हाथों से आँखों को मसल रहे हैं। मुँह श्वास कंप, मुँह से जो सांस ले रहे हैं उसमें भी कंपन है, कांपते हुए, जैसे रोता ऐसे व्यक्ति सांस लेते हैं ऐसे कांपते हुए, और कांपते हुए तो क्या हो रहा है, त्रिरेखांग कंठ स्थित ग्रैवम, इसमें जो उनके कंठ में एक तो त्रिरेखांग जो तीन रेखा उनके कंठ में है, और जो ऊपर माला पहनी हुई है स्थित ग्रैवम, जो गले में वो जो माला पहनी हुई है वो भी उनके कांपने से हिल रही है। ये देख के आस्वादन हो रहा है कि कैसे वो रो रहे हैं, हाथों से मल रहे हैं, कांपते हुए सांस निकल रही है और उनकी माला ऐसे उसमें हिल रही है। ऐसे दामोदर भक्ति बदम, ऐसे बंधे हुए बाल कृष्ण जो है, मैं उनकी वंदना करता हूँ। तो यहाँ पे भी यही बात बोल रहे, शंख जैसा त्रिरेखा युक्त वर्तुल कंठ देश झिलमिला उठा। फिर कंकण की मधुर झंकार, दोनों तीनों संबोधन जैसे ही खींचा पल्लू, पहला रेशमी वस्त्र, दूसरा उनके कंठ में नजर गई और तीसरा जब उन्होंने खींचा तो उनके कंकड़ों की आवाज। इसीलिए इस सौंदर्य को देखकर ऐसा संबोधन किया, हे ग्रैव्य उज्ज्वल कंबु कंठी, हे मृदु दो वल्ली चलत कंकड़े। मृदु दो जो उनके हाथ में जो कंकड़ हैं वो चलत मुखारित हो रहे हैं, और हे ग्रैव्य उज्ज्वल कंबु कंठी, उनके जो उज्ज्वल जो कंठ है उसकी माला हिल रही है। श्रीपाद ने लीला में ईश्वरी को जैसा जैसा देख रहे हैं वैसा वैसा यहाँ पे उन्हीं नामों से संबोधन कर रहे हैं। श्रीमती का निरूपम रूप माधुरी देखकर श्याम की विलास वासना, जब ये सब इतना कुछ देख के उनकी विलास वासना और बढ़ गई और अधीर उठे और उन्हें निकटवर्ती कुंज में ले जाकर उनका मिलन हुआ। जब वहां मिलन हो रहा है तो किंकरी तुरंत उनके भावों को जानकर बाहर आके उनके कुंज रंध्रों से वहां दर्शन करती है। जनरली जब वो कुंज रंध्रों से जैसे ही दर्शन करने लगती है उनकी स्फूर्ति में विराम आ जाता है, पर आज स्फूर्ति में विराम नहीं आया अभी भी। वो कुंज रंध्रों से नेत्र रखकर देख रही है, युगल विलास माधुरी के दर्शन करके अपनी नेत्रों को सफल कर रही है। विलास के समय श्रीमती के नूपुरों की और आवाज आ रही है, उन नूपुरों की मधुर झंकार भी, तभी उन्होंने वहां श्लोक में नूपुर के झंकार के भी नाम से पुकारा। अनंत माधुरी का विस्तार हो रहा है उनके हृदय में, वो देख रही है। उस शब्द को सुनकर किंकरी के कर्णों की मानो सार्थकता उपलब्ध हो रही है। मतलब उनके कान भी ऐसा लग रहा है कि आज सफल हो गए, आंखें सफल हो गई, ये जो देख रही हैं और जो ध्वनि सुन रही हैं उनसे उनके कान सफल हो गए। और सारा देख के विलास में अब अवसान हो गया। विलास जैसे ही अवसान हुआ, पूर्ण हुआ, किंकरी कुंज में प्रविष्ट कर अपने काल उचित सेवा का जो सौभाग्य है उसे प्राप्त करती है। काल उचित सेवा। अब इस समय, इस काल में कौन सी उचित सेवा है वो उसको जानती है। तो इसीलिए जैसे ही विलाप में विश्राम हुआ उनके विलास में, वैसे ही अंदर घुस के जो जो उसकी अब सेवा है, सहसा जब वो अब सेवा करने लगी, अब स्फूर्ति में विराम आ गया। जैसे ही वो अंदर जाके सेवा करने लगी तो उसमें उनका वो कर नहीं पाई। बिल्कुल जैसे ऐसा होता है, हाथ बढ़ाने को थी उनके उनके पहले तो उनके केश जो उलझ गए हैं उसको ठीक करने के, तो जो ही हाथ डाला तो सब खत्म, कुछ है ही नहीं। अब सब ये दिख रहा है मैं तो यहाँ हूँ, ये सब विराम आ गया स्फूर्ति में। जैसे ही स्फूर्ति में विराम आया तो श्रीपाद अपनी साधक दशा में बड़ी आरती के साथ इन इन संबोधनों से उनको पुकार रहे हैं और बोल रहे हैं, आपकी रूप माधुरी देखने की, मेरी यही रूप माधुरी देखने की लालसा है। श्री राधे कदा ते अद्भुत रूपम, ये आपका अद्भुत रूप मैं फिर कब देख पाऊंगी जो जो मैंने अभी करी है। ऐसी प्रार्थना के साथ इस श्लोक का विश्राम हुआ। कल फिर अगले श्लोक पे चर्चा करेंगे। जय राधे।